नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, Hakim Suleman Khan साहब की टीम जैसे कि लखनऊ विजिट पे पहुंच गई है और आज मैं जहां पे मौजूद हूं वो लखनऊ के पास का एक गांव है और यहां पे हमारे एक पेशेंट रहते हैं जो हकीम साहब से जुड़े हुए हैं और हकीम साहब की कौन सी दवाई से उन्हें फ़ायदा मिला है, कितनी उन्हें अभी राहत मिल गई है, ये सारी बातें जानने हम उनके घर आए हैं, उनसे मिलने आए हैं। लेकिन आप सभी को बताना चाहूँगी जिनसे आज हम ख़ास बातचीत करने वाले हैं उनके जो बेटे हैं उनका नाम है आर बी वर्मा जी। आपने आर बी वर्मा जी का नाम ज़रूर सुना होगा, उनका इंटरव्यू हमने पहले लिया था और वो आप यूट्यूब चैनल पे भी देख सकते हैं। तो आर बी वर्मा जी ने और लोगों की भी मदद की है हकीम साहब के नुस्खों के ज़रिए, हकीम साहब की दवाइयों के ज़रिए। तो उनके फादर आज हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाँ, मैं जिनकी बात कर रही हूँ उनका नाम है शिव चरण लाल वर्मा जी। मिलकर उनका स्वागत करते हैं, जानते हैं उनकी सेहत का हाल। स्वागत है सर आपका।
साहब आपको धन्यवाद है हमारी तरफ से।
सर जी, ये गांव कौन सा है, आप कहाँ रहते हैं?
आ गांव है जय बबरावल, मंजरा खिलवा पड़ता है, पोस्ट दलेल नगर है, तहसील संडीला है और जिला हरदोई का मैं निवासी हूँ, थाना कछौना पड़ता है।
हम्म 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 ठीक है, आपकी उम्र कितनी है?
हमारी उम्र है इस समय में सत्तासी साल की है, लेकिन हाँ,
सतासी साल। Hakim Suleman Khan साहब से कैसे जुड़े?
अरे ये हमारे लड़के रहे तो इन्होंने हमको दिया यही काला, हाँ काला गोंद दिया।
हम्म काला गोंद। हम्म
तो कहा कि हमारे डॉक्टर साहब और उन्होंने हमारी पोजीशन बताई ऐसी ऐसी है, इनको बताया तो ये दिया।
हम्म हम्म हम्म
फिर इन्होंने ये दवा हमको खिलाई, खिलाने से हकीम साहब सुलेमान खान की दवा से हमको इतना फायदा हुआ है कि ये पैर हमारा घूमता नहीं था, ऐसे जैसे ऐसे नहीं घूमता था, अब जैसे है ऐसे नहीं होता रहा है, ये एड़ी कतई नहीं होती रही, ये ये मोटे थे।
हम्म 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 हम्म
ये समझ लो कि दो हज़ार नौ आठ से हमारे पैर सूजे जाते थे।
हम्म हम्म
हाँ, तो हम जैसे पानी पीते तो पानी हमारा सीधे मालूम देता रहा कि पैरों पर उतर गए, वो सूजन आ जाती थी।
हम्म हम्म
ये दवा हम बीस नवंबर और इक्कीस से हम सुलेमान साहब की दवा खाते रहे।
हम्म हम्म जी जी।
हाँ, पहले तो एक चुटकी हमको हमारे भैया ने बताया, रामबली वर्मा, कि एक चुटकी खाओ, तो एक चुटकी से फिर बाद को हमको बताया नहीं दो चुटकी गोंद लो, उसके बाद में गर्म पानी लो और उसके साथ में खाओ।
हम्म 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 हम्म
तो उससे हमको ये हुआ है कि ये पैर में जो पानी जाता रहा है वो मालूम देता रहा है कि सीधे उतर गया है पैरों पर, तो वो हमारे बहुत मोटे मोटे हो जाते थे।
हम्म हम्म हम्म
तो बाद में ये खाया हमने, जैसे धीरे धीरे ये हमारे पैर जानो कि सूजन नहीं रही।
हम्म हम्म हम्म, हम्म। हम्म।
सूजन जब ना ख़त्म हो गई तो हमको ये दवा से ये भी हमने देखा कि जैसे हम खा लेते हैं तो हमारी हवा जो निकलती है, गैस है कुछ नहीं, नहीं पहले कभी कभी पेट सूज जाता रहा, कड़ा पड़ जाता रहा, तो ये हमको आराम हुआ।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। फायदा हुआ। हम्म, हम्म।
और फिर उससे हमको दिखाता है कि कई चीज़ें हमारे शरीर में नहीं हमको मालूम देती कि ये हमारी बीमारी, ये खाने से हमको फायदा हुआ।
अच्छा। हम्म।
तो हमसे हमारे भैया कह रहा है साल खाड़ खाना ज़्यादा नहीं।
हम्म, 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 हम्म।
फिर बाद में हम हम ये दवा अब छोड़े नहीं, क्योंकि हम ज़्यादा उम्र के हैं, तो इससे हमको बहुत फ़ायदा है।
हम्म।
शाम को हम खा लें जो तो हमारा खाना पच जाता है जल्दी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, अब तो बहुत लोग जैसे नहीं बताते हमको, इस दवा से हमारा जी यही चाहता है कि हम ये दवा छोड़ें ना जब तक जिए।
हम्म।
इस इतना हमको भा गई ये दवा, इतना फ़ायदा हमको शरीर के अंदर मालूम देता है जब खाते तो हम जैसे शाम को खा लेते और मान लिया है कि हम लेते हैं।
अच्छा। हम्म, हम्म।
और दूसरे है कि कभी कभी हमको जो हो जाता रहा है कि टट्टी पतली आती रहे, अब इससे हमको पतली नहीं आती, समय से जाते हैं।
हम्म, हम्म।
और जैसे हमारे भैया जो हैं उन्होंने बताया गर्म पानी में खाइए और गर्म ही पानी खाते और शाम को और सुबह ये एक एक गिलास गर्म पानी पिया करो इसे सादा।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी।
अब हम जैसे एक और डेयरी बता रहा हूँ, लेकिन उसको खाने से हमारे दांत जो हैं तो उनके मुस्कुर हैं वो सूज जाते हैं दर्द करने लगे, तो नीरी तो कम खाते जिससे हमको तो बहुत फ़ायदा पड़ता है
हम्म। हम्म, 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 हम्म। काले गोंद से।
काले गोंद से।
जी।
ये हमारे Hakim Suleman Khan साहब की दवा खाने से रे हम सोचते हैं उनको कभी मिलें, लेकिन हम चल नहीं पाते <laughs> तो इसलिए उनको मिल नहीं पाए।
कोई नहीं, आप इस इंटरव्यू के ज़रिए जो आपकी मेरी बात हो रही है, आप अपनी बात उनसे कह सकते हैं।
हाँ।
सबसे पहले वही देखेंगे आपका इंटरव्यू, तो आप इस इंटरव्यू के ज़रिए कुछ कहना चाहते हैं, कह सकते हैं।
अच्छा। अच्छा, वो भी आएंगे आपके।
वो सुनेंगे आपका ये पूरा इंटरव्यू।
अच्छा, इंटरव्यू तो भैया बताए रहा कि दोपहर बारह बजे और शाम को छः बजे प्रोग्राम आता है, लेकिन हम सुनते हैं तो उसमें समझ नहीं पूरा आता हमारी, ये जैसे सुनने में ही हम
जी। हम्म, हम्म। प्रोग्राम देखते हैं? देखते हैं? अच्छा सर, आपको फ़ायदा मिला है दवाई से, आप हकीम साहब से मुलाकात भी करना चाहते हैं
बहुत फायदा मिला, बहुत हुआ है। हम हाँ, उनकी हम उनको हम दुआ देना चाहते हैं।
तो आप बोल सकते हैं उनके बारे में, वो सुनेंगे आपकी बात, उन तक ज़रूर पहुंचेगी, कह सकते हैं आप उनके बारे में।
हाँ जी, अच्छा ठीक है, हम जाएंगे वहाँ जहाँ हाँ मुलाकात करने जाएंगे।
मुलाकात करना चाहते
अब हमको चलने में दिक्कत है तो जैसे दो आदमी पकड़ कर ले जाएं या हम डंडा ले साध करके लाठी और उसको हम पकड़ करके धीरे धीरे चले पाते, गिरने डर, डरते रहते।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
खड़ंजा है और सड़क है, इस पर बहुत डरते।
हम्म।
हम अंदर लेट जाएं तो वहाँ पर जैसे प्लस्तर है जैसे है तो उसमें हम गिरने डरते, तलुक चूक जाएंगे, गिर जाएंगे, हाथ पैर अब बुढ़ापा के हैं, टूट जाएंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन इससे हमको मालूम देता है कि ये है जो पैर है हमारे तगड़े मालूम देने लगते हैं खाने से।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
हाँ, ये सब अच्छा बहुत लोग तो कहते हैं, लेकिन हमको फ़ायदा है, हम ज़िंदगी में ये दवा काला काला गोंद छोड़ना नहीं चाहती। हकीम साहब सुलेमान खान साहब बड़े सुखी रहें, परिवार से सुखी रहें, भगवान उनकी उम्र ज़्यादा कर दे, तो जिससे कि है वो हम ऐसे बीमार लोगों की ये मर्ज़ों की दवा पहुंच जाएगी तो उनको फ़ायदा होगा।
हम्म, हम्म। हम्म।
और हम दुआ देना चाहते हैं कि भाई हकीम साहब हमारे सुलेमान खान साहब, हम उनको ध्यान यही करते, हमारे भगवान होकर के वो समझ लो भगवान हो गए।
हम्म। जी।
जैसे कि ये बुढ़ापा में दवा दे दी।
आखिरी सवाल आपसे ये करना चाहूँगी, हकीम साहब से जुड़ के कितना अच्छा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है कि हम सोचते हैं भगवान साहब हकीम साहब को बहुत शरीर अच्छा बना रहे, भगवान हमारी तरफ से अब बूढ़े आदमियों के आशीर्वाद उनको दें, जिससे कि भगवान उनकी कृपा करे।
हम्म। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना वक्त हमें दिया, अपने गांव हमें बुलाया और आपसे मिलने का मौका हमें मिला।
अच्छा जी जी जी
आप ऐसे ही सेहतमंद रहें, स्वस्थ रहें।
जी अच्छा।
शुक्रिया सर। तो दर्शकों, अभी आपने सुना आर बी वर्मा जी के फादर को, जिन्होंने ख़ास तौर पे हमें अपने गांव में, अ, आमंत्रित किया और बहुत अच्छा लगा हमें उनके फादर से मिलके। उन्होंने बताया कि हकीम साहब की दवाई से उन्हें कितना फ़ायदा मिला है और आप लोगों ने ख़ुद देखा कि वो कितने ज़्यादा बुज़ुर्ग हैं, लेकिन उनके मन में ये विश्वास था, ये हिम्मत थी कि मैं ठीक हो सकता हूँ, मैं चल सकता हूँ, चाहे मेरी उम्र कुछ भी क्यों ना हो।
हाँ, ये बात।
लेकिन उन्होंने जो उम्मीद रखी वो कामयाब हो गई है और उन्हें पैरों की जो तकलीफ़ थी उसमें आराम भी मिल गया है। तो यही बात मैं भी आप सभी से कहना चाहती हूँ, अगर आप लोग Unani ट्रीटमेंट से जुड़ना चाहते हैं, हमारे प्रोग्राम का ना सिर्फ हिस्सा बन के बल्कि एक परिवार का सदस्य बन के रहना चाहते हैं, तो बस आप लोगों को हमसे कांटेक्ट करना होगा। अगला नंबर आपके घर का भी हो सकता है। लेकिन आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। और मुझे भी दीजिए इजाज़त। नमस्कार।